हमारे साथ आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह इस वक्त मौजूद हैं, जो कि आज पूरे देश भर में निकल रहे हैं। कोशिश ये है कि जो केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर आई है उसमें पूरे विपक्ष को एक साथ जोड़ा जा सके। संजय जी, आज आप निकल रहे हैं, पहले बंगाल जाएंगे, उसके बाद मुंबई जाएंगे, कई बड़े नेताओं से मुलाकात होनी है। अब तक किस तरीके का आपको लग रहा है कि सकारात्मक एक तरीके से रिजल्ट मिलता हुआ नजर आ रहा है इन सब मुलाकात?
देखिए, Arvind Kejriwal जी से पिछले दिनों बिहार के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने और तेजस्वी यादव जी ने मुलाकात की। उसके बाद उन्होंने पूरा समर्थन आम आदमी पार्टी को दिया और ये कहा कि ये अध्यादेश बिल्कुल गलत है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को पलटने की कोशिश की गई है, संविधान, लोकतंत्र और संघीय ढांचे को चोट पहुंचाने की कोशिश की गई है। केजरीवाल जी ने उसके बाद तय किया है कि वो पूरे देश में जाएंगे और अलग-अलग राज्यों में जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, विपक्ष के नेता हैं, जो पार्टियों के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अलग-अलग पार्टियों के, उनसे मुलाकात करेंगे। तो आज ममता जी से मुलाकात है, कल उद्धव ठाकरे जी से और परसों फिर शरद पवार जी से मुलाकात करके और ये काला कानून, ये काला अध्यादेश जो आया है, इसको राज्यसभा में किसी भी सूरत में पास नहीं होने दिया जाए, इसके लिए सबसे समर्थन मांगेंगे।
संजय जी, एक बात आपने कल कही थी कि एक सेमीफाइनल ये होगा 2024 से पहले। आपको लगता है कि अगर इस समय विपक्ष एकजुट नजर नहीं आया तो 2024 में जिसकी हम बात करें शायद वो नजर ना आए?
देखिए, हम विपक्षी एकता की बात क्यों करते हैं? लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए, संघीय ढांचे को बचाने के लिए, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों को कैसे लागू किया जाए इस देश के अंदर। अगर भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पांच जजों की खंडपीठ ने, संविधान पीठ ने अगर कोई फैसला दिया और वो भी पलट दिया जा रहा है सिर्फ एक अध्यादेश के जरिए, तो फिर इस देश में तो कोई संस्था बचती नहीं, सर्वोच्च न्यायालय फिर बचा नहीं, फिर संविधान बचा नहीं, फिर लोकतंत्र बचा नहीं, फिर संघीय ढांचा बचा नहीं। तो डेमोक्रेसी के ऊपर ये प्रहार है, इसलिए सारे विपक्षी पार्टियों को एकजुट होकर इसका विरोध करना चाहिए। ये साफ तौर पे arvind kejriwal जी ने कहा है और उसी दृष्टि से उन्होंने कहा कि एक सेमीफाइनल है।
राज्यसभा में एक बड़ा आंकड़ा कांग्रेस का, यूपीए का भी है, वहां पर अभी तक कोई बात आपकी हो पाई है? क्योंकि वहां से कोई क्लियर मैसेज अभी तक नहीं आ रहा है।
देखिए, इसके बारे में कांग्रेस पार्टी से पूछिए, उनका एक बयान आया कि हम लाइक माइंडेड पार्टीज से सलाह लेंगे। तो लाइक माइंडेड पार्टीज मतलब कौन? आरजेडी, जेडीयू, दो पार्टियां तो खुलेआम समर्थन में आ चुकी हैं। लेफ्ट पार्टीज इस कानून के खिलाफ आंदोलन कर रही हैं दिल्ली के अंदर कल। तो आ, मैं समझता हूं कि आ, देर सवेर जब भी उनका आधिकारिक फैसला आएगा तब इस पे कोई टिप्पणी करना ठीक होगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र, संविधान, भारत के संघीय ढांचे और सर्वोच्च न्यायालय के पक्ष में खड़ी है या नहीं खड़ी है, ये उनको तय करना।
लेकिन कल जिस तरीके का बयान वहां से आया है नीतीश कुमार और खड़गे की मुलाकात के बाद, हालांकि आधिकारिक बयान नहीं आया लेकिन जो जानकारी निकल कर आई उसमें खड़गे साहब ये मान रहे थे कि संघीय ढांचे के हिसाब से, संविधान के हिसाब से काम होना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये भी कहा, ये भी टिप्पणी उनकी तरफ से की गई कि पंद्रह साल शीला दीक्षित की सरकार थी तब इस तरह की चीजें नजर नहीं आती, टकराव क्यों?
मैं, मैं किसी सूत्रों के हवाले से खबर पे कोई प्रतिक्रिया नहीं दूंगा। कांग्रेस पार्टी का आधिकारिक बयान आने दीजिए।
एक आखिरी सवाल संजय जी, 2024 की तरफ आप बढ़ रहे हैं, उससे पहले कई सारे राज्यों में चुनाव भी है, कर्नाटक और हिमाचल में हमें ये देखने को मिला कि जो आपकी स्कीम होती थी, जिन योजनाओं पर आप काम करते हैं, वही स्कीम, वही मैनिफेस्टो कांग्रेस ने रखा, उसको जीत भी हासिल हुई। तो कहीं आपको लग रहा है कि आपको भी अपने फॉर्मूले पर फिर से काम करने की जरूरत पड़ेगी? क्योंकि कांग्रेस
लोग वादा करते हैं और उसको पूरा करते हैं। तो आम आदमी पार्टी के वादे पर, आम आदमी पार्टी की गारंटी पे, हम तो वादा भी नहीं उसको गारंटी कहते हैं। आम आदमी पार्टी की गारंटी पर पूरा भरोसा है इस देश के लोगों को और इसीलिए तीन बार Arvind Kejriwal जी को दिल्ली में चुना है लोगों ने।
आप मानते हैं कि लोग कॉपी करने लग गए हैं आपके पूरे फॉर्मूले को?
अच्छी बात है, कॉपी करें, लेकिन उसको पूरा भी तो करें।
धन्यवाद बातचीत के लिए। तो संजय सिंह सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि आज वो मुलाकात के लिए निकल रहे हैं, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री से मुलाकात करेंगे, उसके बाद उद्धव ठाकरे से बाद मुलाकात करनी है और तमाम शरद पवार से भी मुलाकात होनी है, उसके बाद कई सारे लोगों से मुलाकात होगी, कांग्रेस से भी मुलाकात होगी। वो कब होगी फिलहाल उसका समय तय नहीं हुआ है, लेकिन कोशिश यही है कि राज्यसभा में अगर ये बिल आता है तो उसको पास होने से रोकना होगा, ये उनकी कोशिश है। और सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि 2024 में जो विपक्षी एकता की बात विपक्षी पार्टियां कर रही हैं, वो उस विपक्षी एकता का एक टेस्ट जो है, सेमीफाइनल टेस्ट जो है, वो इसी बिल के दौरान पता चल जाएगा कि जब तमाम विपक्षी पार्टियां एक साथ नजर आएंगी। अगर एक साथ नहीं नजर आई तो आप समझ लीजिए कि क्या आगे चलकर होने जा रहा है। कैमरामैन अजय तिवारी के साथ दीपक सिंह रावत, एबीपी न्यूज, दिल्ली।